तब तक हम देखते हैं कल के देखा था है तो एट सिविंडिस उसमें भी पट्टीदार जाट्स की बारे में पड़ा था उनको क्या चाहिए था रेवन्यों कम चाहिए पूर पीदर्स को क्या चाहिए था नो रेंट कैंपेंट चाहिए था दोनों आइच साथ नहीं चल सकते क्योंकि कॉमरेस ने रिच पीदेंसे ने की पट्टिदार और जाट्स को पास किया हुआ था वर्कर्स को दूर इसकी वर्कर्स ने सपोर्ट नहीं किया कॉमरेस को बात है यह सब की लिए चल रही थी अनस और प्रणाम अगर जॉइन कर चुके हो तो हाई डालो चैट में वर्ना मैं आगी शुरू कर रहा हूं ठीक है तो यह सब वाला उसके बाद वहीं वर्किंग लास में कैसे देखा और बिजनसमें ने कैसे देखा सियार दास पुर्चतम दास ठाप्रदास दिरला वगरे कि लोगों ने कैट किया किसने फीकी की स्थापना हूई ऐसी आइसी इसफी की स्थापना हूई लिए सो बीस आइस में रिस्पेक्टिवली कि यह क्या हो रहा है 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 गद्धारी देश के ताब गद्धारी कोई बात नहीं हां और कोई चीज़े बागी दोगना जॉइन दिखिया तुमें दोगने तुमें जिस में दोगने तुमें देखने वाले हैं रोल उफ मंझे ज रहा है और सबसे इंपोर्टन था सबस्क्राइब बेसिकली सबस्क्राइब जो अमीर से अमीर गरीब से गरीब सब के लिए सोट एक्स का खतम होना सौल्ट इस बात पर भी दो दिया था ठीक है तो यह सारी प्रॉब्डम्स थी थीक है ठीक है ठीक है आगे कि रियक्शन और वर्किंग क्लास होगे था आज प्रेम पार्टिसिपेशन आप जाला खुश होने जैसा कुछ नहीं है और तों के लिए इसमें दान्दी जी चाहते थे कि औरतें पार्टिसिपेट करें इसमें सेवा करें उन लोगों की जो पार्टिसिपेशन नहीं होना चाहिए डारेक्ट पार्टिसिपेशन नहीं होना चाहिए ऐसे कुछ उनकी रिचार धारत थी देखते हैं पर तरसके बरबरे को अनदर इंपॉर्टन किया क्या है वो हमें देखता है ठीक है आगे डूरिंग गांदी जी सौच मार्च थाउजंस अब विमन केम आउट आप देर होंस तो लिसंटू इम हजारों और तेंगर से बाहर निकली उसकी बात सुनने के लिए उनकी आवाज सुनने के लिए क्या चाहते हैं देश किस प्रॉब्लम में और कैसे बाहर ने को सकता है यह सुनने के लिए पार्टेस्पाइट मार्च उन्होंने बहुत सरे विद्रों के लिए जो यह थे क्या आंदोलन थे अजिटेशन से उनने पार्ट से बिट किया सौर्ट मनिफेक्ट्ट्र करने में भी मदद की पिकिटेड फॉरं टोड्स अन लीकर शॉप को भी पिकेट करने में मदद की अक्टिव नीए इन अर्बन एरिया इस वोमन वर प्रॉं हाइक आस पैमिली इसके लों के पास काम गर का दरने के लिए कर सकती थी किसी भी एजिटेशन ठीक है इन रुवल एरिया दे केम फ्रॉं रिच पीजन साउप हाउसोल अमी लोगों के घर से ही और एक्टिवी पासिपेट कर पाती थी यहांपर खीक है और कि असे बखिए और दिस एए नशेट थी सब्सक्राइब गर्वाज इस तों आप अपने इस इंगी इस इंग्रेंशन देर पॉपलेशन ओल शुका पूबेक इस्पूब्लिक रोल शुका का पॉबलिक रोबड़बज इंग नूसरी अने अज़िए नियंगी आगिए इन रहाव में मातलब जिस तरह से औरतों को देखा जयता है कि घर का सबसे काम नहीं तेक्षिन क्षिमिर करने पार गलाद है तरह कि अलग सा दर्जा देने की नहीं सोची को किसे नहीं ठीक है आगे ग्रांदी जी वह सकन्मिंस्ट यह बाद मान चुके थे यह ड्यूटी है वोमन की कि उसको अपना घर और घरबार समवालना यहीं जब से में हैं अच्छी माय बनना है और अच्छी बीविया बनना है कि अच्छी बड़ा सब्सक्राइब करने के बावजूद कॉमरेस पार्टी में और तो कोई बड़ा सा स्थान बड़ा सब्सक्राइब नहीं मिला ठीक है वर लॉंग टाइंग तो अलाओ वुमें तो फोल्ड एनी पोजिशिशिंस ऑफॉर्टी विदिन दो और में बहुत लं एक्टिम नहीं ठीक है तो अलाओ वुमें टू होट अनी पोजिशिशन इसलिए और तो कोई भी पोजिशिशन पद पार्टी में दिया व्या नहीं था इत्वास की ओंलिंदेव सिंबॉलिक प्रेजिंस कि वहां सब्सक्राइब हैं दिखाने के लिए और और को साथ में जा हो गया रहे तो यह था क्या और दों के पारे में पार्ट तो हर काम जो मर्दों किया और तो ने भी किया अक्टिवली सारी मां सब्सक्राइब में अच्छी बीडिया और अच्छी माय बनना चाहिए यहां पर आता है तीन मार का दुर मार का सवाल आ सकता है दोस्तों तो अच्छी रख सी करके जाना ही हुआ तो आगे दे लिमिट्स ऑफ सिविल डिसोबीडियम्स की लिमिट्स यानि की डिस एड्वांटेजिस कहते हैं साइंस में तो लिमिट्स का उता हो सकता है कि हद क्या थी इसकी ऐसी कौन सी चीज़े थी जिन पर आक्टिवली काम नहीं कर सकी या इसकी चीज़ करने में ना कामियां रही तो इसकी स्कोप में वो चीज़े नहीं थी इस रवांटेज कहते हैं साइंटिफिक की नौट ऑल सुच ग्रूप्स सारे के सारे जो सामाजिक सामाज की जो अलग अलग ग्रूप से वह समान रूप से मूव नहीं हो कि से अब्स्ट्रेक्ट का मतलब क्या होते हैं कि एब्स्ट्रेक्ट इस वर्ल्ड का सबसे बेसिक मीनिंग है वेरी वेरी बेसिक क्या बोले हमने एब्स्ट्रेक्ट इस वर्ल्ड का ही मतलब है क्या वेरी वेरी बेसिक ठीक है तो एब्सेट कंसेप्ट हैं कि बेसिक कंसेप्ट अफराज से जादा लोग प्रभावित नहीं थे वन सच पॉस्ट नेशन्स अंटॉचिबल्स यह यहां पर बहुत इंपॉर्टन पार्ट है इसकी तो ध्यान नहीं देया गया और इसकी वज़े से भी प्रॉब्लम हुए ऐसा यह ग्रुप था जिसे अंटॉचिबल से नहीं कि अचूट कहते थे हुंदी वी फूफ्रॉम अराउंड नाइंटीं थर्टी से बिगन तो कॉल देंसेंट और उप्रेंस्ट इनको नाइंटीं थर्टी से दलितियां के अचा और आप मिर्ण गल्च इन तो variants sło ऑपों पर आइंटोंगे व को आज विग्न एंडॉजई उपें फ्रह ट्रोल रॉंड तो ड़न होंग घञ नर्stat यॉंट्जवर एंड़ाइं पर पिर ऑफेंडिंग जो सब्सक्राइब को सब्सक्राइब से उर्ण के लिए इस लिए इंडोर कर दिया थे उंट्भप गांधी जी नहीं नहीं मिलेगा सौ सालों तक भी अगर लिभी देश से ख़तम नहीं हुई तो इसलिए शीज सबसे पेले कहा होनी चाहिए अन्ट जिरी तो चूत अचू ने जो है न कि यह खत्म होनी चाहिए सबसे बहले तब एक जाकर क्या होगा कि क्या होगा देश को आजा भी मिलेगी ठीके गांदी जी डिकलेड दाट स्वराज गुड नॉट कम पर हंड्रेड यह इस अंटॉच बिलिटी वह नॉट एलिमिनेटेड टीके की वॉस दॉटी कॉल दॉट अंटॉच बलस ठीके कांदी जी ने अंटॉच बलस को हरी जन और चिल्डरन ऑ गॉड हरी के जन्धर यह ने रहां ब्रुवान उनके जन्धर चिल्रोन ऑफ गॉड ऐसे बोला और इस बारे में पिसक्ट्यागर किया कि उनको मंदिर में एंट्री मिलनी चाहिए पहले नहीं मिलती थी अच्छू लों को सब्सक्राइब एंट्री इंटू टेंपल एंड एक्सेस टू पब्लिक वेल्स ठीक है जो हुए होते थे वह उन्हों के लिए अलग से लेकिन अब उनको भी पब्लिकली वेल्स पर भी आने दिना चाहिए टैंक्स पानी से पानी के जो टैंक होते बड़े-बड़े वहां र की हिंसर्व क्लीं टॉलेट उसने खुद गांदीजी ने खुद टॉलेट स्की जिससे की यह जो काम करते हैं लोग कास्ट के लोग इसको बुरा ना कहा जाए ठीक है इसलिए हिंसर्व क्लीं टॉलेट्स टू डिग्निफाइब वर्क ऑप दभंगी ब्रैकेट में लोग कास्ट परकास्ट इसमें इसको तोड़ने की पूरी कोशिश कर दी खुद उसमें एक्टिवी पाटनेट करें बट मैंडी दलिट लीडर्स वर कीन ऑन डिफरेंशियल पॉलिकल सब्सक्राइब बहुत सारे बलेट देजर्स थे वह बोले यह जो कर रहे हैं गांदीज यह स्लूशन नहीं है चूटाचूट का तो बट मेनी दल्थ लीडर्स वर कीन ऑन डिफरेंट पॉलिकल सुलूशन तो दो प्रॉब्लम सब्सक्राइब इसको ब्ला होना चीए तो उसके लिए यह स्ट्राइल कर रहे हैं पानी के लिए के लिए स्कूल के लिए यह काफी नह थेंसेल्स दिमांडी रिजएवसीट सीट्सें एडुकेशन उन्हें खुद को और उन्हें क्या पिए इंस्टिट्व। पर रिजएट सीट्स डिमांड की डाट की तो चूब्लिफ मेंबर्स वार लजिसलेटिव पॉलिटिकली स्ट्रॉंग करने की मांग की अपने आपको पॉलिटिकल एंपावर्मेंट लिखा अगले पॉलिटिकल एंपावर्मेंट बिलीव पॉल्टिकल एंपावर्मेंट यह जो बांध है ना वो बन जाएंगा कि यह जो कर रहे थे उसको काफी नहीं मांग रहे थे ठीक है महाराष्च्र नापूर रीजन वेर और नापूर रीजन वह इस वाइप फाइट तो महाराष्च्र में और नापूर रीजन में बहुत यह बहुत इंपोर्टन यह पेपर में आता है कहीं तो इन्होंने ही डॉक्टर अंबेर कर और अर्गनाइज द दलिप्रेस्ट क्लास असोसियेशन नाइंटीं 30 याद रखिए रोस्तों पेपर में एक बात के लिए आ सकता है कि डॉक्टर अंबेर करने कि डिप्रेस्ट क्लास असोसियेशन बनाई नाइंटीं 30 में ठीक है और क्लैस्ट महात्मा गांदी अग्ड़ सेकेंड रांटेबल कॉंफरेंस सेकेंड रांटेबल में उनके बहुत सारे विचार विचारत सेम नहीं थे मतलब बैचारिक मतबेद इसमें गांदी जी और डॉक्टर उन्बेद तो बाइड डिमांडिं इसकेंड यह का रांबेद चाहिए उसके सिवा राजकी एसे शांशकते करना आप नहीं हो तो डॉक्तर बियां डिर लिटिश गोर्मेंट अग्री अंबेर्कर जुमांड बिटिश गोर्मेंट ने उनके सेपरेट इलेक्टरेट मांगने की इसको हां कह दिया जान जी बीगें अफ़ास्ट उट्व गांडी जी सुनते ही आ मरण क। कर दिया पूरे समांज में मिक्स होना यां उनको एकत्रित होना हिंदू समाज एकत्रिक होना है पुरा इंदिया समाज इंडिया पुरा एकत्रिस होने में बाधा आएगी अगर दलितों को सेपरेट इलेक्टोविट दे जाए और दलितों को सेपरेट इलेक्टोविट नहीं देरा चाहिए इसलिए क्या किया कि अंशंपर बैड़ गेगो आम अनों कोशन पर बैड़ एक ठीक है बादी माधनी बडी आ डिड़ दो पूना पैक्ट राइज याद रखना पूना पैक्ट में कुना पैक्टसट्रेमर 1932 इंगेव डिपेस्ट्रास्टेशल कास्ट बिजाव सीटिस इंप्रोविशन और लिजिस्टेटर इजिस्टेव पॉंसे इस पूना भाट्क पाइग इं लेकिन वोटिंगे अगला तो यहां पर रोल आप डॉक्त थीन पॉइंट क्या है कि डिपरेश क्लास असोसीशिटिन में आंटिंग थर्टी में उन्हों बनाई कि राउंटेबल कॉंफरेंस में होने सप्रेट इलेक्टोरिट डिमांड की ती गांदी जी के विरुद्ध खड़े उनकी उनकी बैचारिक मदबेट थे बिटिश गवर्मेंट रेड़ी थी सप्रेट इलेक्टोरिट के लिए लेकिन गांदी जी ने बोला ऐसा मैं मैं आमने अगर तुमने उनको सेप्रेट इलेक्टोरिट दिया तो है ठीक है तो फिर इसके लिए गांदी जी फिर क्या हुआ अगे डॉक्तर अंबेर कर अल्टिमेंटली एक्सेप्टेड गांदी जी को समझ में आगी माननी पड़ी और उनको पैक्ट पर नस्ताक्षर करने पड़े सब्सक्राइब इसमें डिप्रेश क्लाव जो थी दलिप जो थे उनको शेडियूल कास्ट या रिज़र्व सीट इन प्रोविंचिल एंग सेंटल लेजिस्टेटिव और सिल देना पड़ा है बट देविट वोटे इवाहिन जब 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 दलेक्टोरिट में वोट करना जो भी सुन रहे हैं मेरी बात उसनो बाकी कोई कुछ भी बहुत तुम्हें समझ में आ रहा है ना बात करना दो है तुम्हें तुम्हें दिखने ना थीक से चैट में बाकी वाकिवादकु लोग आएगे-जाएंगे मुझे उससे कोई बढ़ता है जो पढ़ने-वाले और कोई परती बढ़ता हुझे है तो पार्टिजिमिशन ओगया लिमिट्स ऑफ सिविल डिस डिस सिविल डिस ओबीडियन्स हो गया अब हो गया अब आता है सीलिंग ऑफ एलियनिशन अमंग दो मुस्लिम्स को ऐसा क्यों लगता था मुस्लिम अपने आपको हमेशा अलग थलग क्यों पाते थे उनमें एक अलग रहने की फिलिंग क्यों आती रही बार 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 इसका क्या का रहा है तो देखो सूंद अब थे मुस्लिम पॉलिटिकल और्गनिजेशन इंडिया और अलसो लूग वांग यानि की बहुती थंडा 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 रिस्पांस देना इन देर रिस्पांस चू सिविल डिसोबीडियर्स मुवमेंट ठीक है सबसे पहला आफ्टर डिक्लाइन ओप दो नौन कोपरेशन खिलात पैज सक्कुत कियों तो सबसे पहला कोरना आफ फेलन कि याद हैको ऑन ओन कोपरेशन खिलापत मोमेंट के खिलाफ्स यह वाली जो थी वह और अब नौन कोपर्शन खिलापत मोमेंट यह सेक्शन ऑप मुसलिम सब्ढइना डियन इन आवरा pię वाउन दॉमेड नाइंटीनटिए जनी की 1915 के आसब जाये 25 क्कॉंडरेश कें टुभी मोर्सिबली असोचियेटेड विपनली हिंदू रिलिजियोस नैश्ट परिग नहीं उनके लीडर्स जादा आने लगे कॉंगरेस में इसलिए बिल मुस्लिम्स को ऐसे लगा कि हम तो है नहीं देश का पार्ट पुरसा अलग ठलग होने की पीविंग आने लगी जैसे की ऐसी ऑर्गनाजिशन का नाम कहता है हिंदू महासभाथ यह नाम था उका अर्गनाजिशन क communal clashes and riots in various cities यह मद्भूल यह मद्भूल दिवाइड है रूल कि यह तरीका कि अंग्रेवी तरीका कि 1892 का लेटर है किस ने लिखा बताओंगा नहीं मैं कि उसमें क्लियर ली लिखा था लेगी यह उसमें क्लियर ली लिखा था अब इंडिया हमारे हाथ में रहने से रहा इंडिया हाथ से इंडिया अब हमारे कब्सें में रहने से रहा एक काम करो इंदु मुसल्मान को आपस में लड़वा दो जगडा करा दो इंदु मुसल्मान का तो यहीं वेरे बड़ा रख्या कि जैसे जैसे हिंदु मुसलिन के संबंद बुरे होते गए और में कि बहुती करवाहट आती ही संबंदों में तो क्या हुआ इच कम्मुनिटी औरगनाइज रिलीजिस प्रोसेश्शन विद मिलिटर्ट परवर दंगा करने के स्वरोग के नारे बादे वगर दोनां धर्मों में होने लगी जिससे हिंदु मुसलिम को में लगे बहुत सारे सि कर दो क्वारे से मुसलिम लीग में अपर्स तू री निगोशिये दैन आया इन ग। क्या मतलब है कॉंडिस और मुसलिम लीग ने फिल से मिलकर एक गठ बंदन बनाने की सोची लिए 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 लेगोशेशन वारता आपस में वारता करने की शुरुआ की and in 1927 it appears that such a unity could be forced 1927 में इस तरह की एक एकता का उधारन दे सके इंपोर्टन डिफ्रेंस बाइंड इंडिया में जाएगा जब आदाजी मिल जाएगी तो हिंदू कबजा कर रहेंगे हर चीज पर मुसल्मानों के हाथ में पुछ भी नहीं रह जाएगा इसी लिए जो कॉंसिले कॉंसिल में रिप्रेजनेटेटिव होने चाहिए वह मुसलिम भी उनके पॉपलेशन के प्रसेंटेज में होने चाहिए तो इसी लिए देखो इंपॉर्टन डिफ्रेंस इस वर ओर अब अब रिप्रेजिंटेशन इन ना फ्यूचर असिंब्ली मुहम्मद अली जिन्दा वरांट लीडर सब्स्लिम लीग मुसलिम लीग और मुसलिम लीग तो बहुत बड़ी पार्ड़ी थी है तो जिस तरह से दलतों ने सब्रेट एलग्ट की मांग की थी डॉक्तर व्यार अबेटर के थ्रू उसी तरह से यह भी सब्रेट एलग्ट चाहता लेकिना अपने एवांट चोड़ दी सब्स्लिम्स वर अशूर्ड रिजर्व सीज इन थे सेंटर अस्ट्री अच्टर जहाँ जहाँ जिस जिस टेट में ज्यादा मुस्लिम पपॉपलेशन है उस पॉपलेशन के इसाप से पूम कुम स्टेट में हमें रिजर्ट सीज चाहिए सेप्रे एलेक्टोरेट की ज़रूरत नहीं है ऐसा मुहमंद ले जिंश्ञना ने कहा ठीक है तो यह जो मुस्लिम डॉमिनेटेड पॉपलिशन प्रोइंस थे पंजाब और बंगाल पंजाब आज का पंजाब हमारा बहुत छोटा बंजाब इंडिया का जो पंजाब का हिस्सा पाकिस्तान चला गया हो बहुत बड़ा हिस्सा है पंजाब अचली शाहिए सबसे प्रिशन पंजाब इस्टेशन कंटिनू ठीक है बट आल पार्टीज कोंफरेंस 1928 में डिसपीर होगी सारे के सारी जो हो रहा था नेगोशेशन सोड़ी थी वार्ता हो रही थी वो सारी खतम होती नजर आई निस सो अठाइस में जब मिस्टर जैकर अमर जैकर of the Hindu Mahasabha strongly opposed efforts strongly opposed efforts at compromise mr. mr. m. r. jacob do the Hindu Mahasabha की उनना बला इसके आगे हम इससे जादा उनको उनकी चीजों को हम हा नहीं कह सते उनकी मांगों को हम यह नहीं पोचिए ठीक है वेंद शिविल कि सब्सक्राइब श्टार्ट जरू है तो दोनों समाजों में एक दूसरे के तती शक्की वहावना थी और अविश्वास की भावना प्रगाड थी खीक है एले इंदेड व्ण गॉंग्रेस लाग सेक्शन अव मुसलिम्स कुट नाट रिसपॉंग जब शुक्र करने से मिलकर नहीं पाये थी मैनी मुस्लिम लीडर्स और इंटिलेक्ट्टूल्स एक्सप्रेस्ट्स अब इसे इंट्टूल्स उप्रिया बहुत सारे इंटिलेक्ट्टूल्स फरी उन लोगने सच में इस बारे में चल्टा ज़टाई कि यूचर क्या होगा इंडिया मुस्लिम्स का इस फिर दाट अप्र जान दिया जाएगा विजर्टी ही अपना अपनी मनमानी चलाती रहेगी इन फ्यूचर अगर इसा चलता रहा तो यहां पर खतम होते है क्या गई कितने पॉइंट है दोस्तों इसमें एक दो तीन चार पाट छे साथ नौ दस घ्यारा पॉइंट है और इससे बड़ा आंसर भी है दोस्तां पांच मात के लिए पुछाता है वह है अगला अगला सेंस अफ कलेक्टिव बिलॉंगी शायर इसमें बारीस पॉइंट है तो इक्कि इसमें दलिट आते हैं रोल अब डॉक्त बीर अबड़ेंगर जो एंपावर्मेंट किया पॉलिटिकल एंपावर्मेंट किया तरुट और फीलिंग ऑफ एलिएशिव वह देखा अब हम देखते हैं इसकी तरफ सेंस आफ कलेक्टिव बिलॉंगी इसका मतलब क्या है टॉप तक हम हमसे एक ही जज़े से शुरुआर्ट वचिए हमने अंग्रेजों का जूल्म उनके टैक्स जहें उनकी जितने भी नाइंसा फीटियों कि हम्हों वह तो सब पर हुए हिंदू जो भी हिंडिन से समान भूंप से अंग्रिजों की बेरहल्धिक को सहा है इसी लिए हम सब की शुरुआज जो है इस चड़ल के लिए अंग्रिजों से आदा दे की इस चड़ल वह एक जैसे है अब इसको एक बनाने में किनकिन लोगों अपना अपना किर्दार निभाया जो इंपॉर्टन रोल आदा किया लोग तो यह वैसी बात है दोस्तों जैसे हमने पिछले चप्टर में रोमैंटिस्टिम नेशनलिम देखा था वैसा कुछ ठीक है जो इंडिया के सारे लोग को को कलेक्टिव बिलॉंगिन के लिए मैसूस क सब लोग को लगे बवा हम भी इस देश का इस साथ हैं वें डिसकर सम्टिव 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 उनमें कुछ क्या होनी चाहिए यूनिटी होनी चाहिए जो उन्हें एक साथ बात कर रख सके ठीक है इस संस अब कलेक्टिव बिलॉंगिन चेम पार्टली थू थू क्या मतलब है यह जो सेंस अब कलेक्टिव बिलॉंगिंग यह कवाया उनमें जब उन्होंने मिलकर अंग्रदों को अंग्रदों से टक्कर ली उसमें तो पहला पांट होगे दूसरा देर वर और ऑन्सों का वराइटी तो विच नैशनलिजम कैचन पीपल्स इमाजिनेशन कि इसमें सबसे बड़ा रोल आता है सुभाष चंडर बोस कि देख वराइटी ऑफ कल्चर प्रोसेस अधा देंट सेना की स्थापना तो मैं पता दोस्तों उसमें 40 परसं से जादा मुस्लिम थे आदा दें सेना अगर सेना हमरे पास पहले से होती तो बात दिख्याती और हम आगार दी मिली है जो लाफ्लास में वह नहीं के बदूरत मिली है लोग बताते महीं इस बारे में कोई बोलने से डरते हैं लोग बोल सब्सक्राइब की जो आदा दिन सेना के वेटररंस है ना जो समय लड़े उनको अभी 26 जन्वरी की परेड़ में उनको भी लाया जाता है कि बहुत बड़ी बात लोग तो देखो तो देर वर ऐसो वराइटेव कुल्चर प्रोसेस तुरू विच नैशनलिजम क्याप्चर पीपल्स इमैजिए हिस्ट्री और फिक्षिन देखा कथा कविता इन चीजों का भी यानिकि साहिट्यका लिट्टरिचर जिसे कहते है उसक कि इंडिया को बुरा बोलने वाले मुहमत इक्बाल को मैं कभी माफ ना ठीक है मुहमत इक्बाल ने 1905 में नहीं याद है सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा लिखा गाना है बहुत बढ़ी अगाना है आज भी लोगों को याद है बहुत ही जादा लोगों में देजभक्ती की भावना जगा दे ऐसा गाना है वो लेकिन उन्होंने ही 1910 में और एक सिमिलर गाला लिखा उसका नाँ था तरना मिल्री फिक है और उस गाने का में मकस्द यही था कि मुस्लिम्स को सेप्रेरेट नेशन या सेप्रेरेट श्टेट मिलें है ये कंसेट मुहमाद जिन्ना को बहुत पसंदा आगया और वही से शुरूवात पाकिस्तान के स्थापना का जो कंसेप्ट है उसका जो जिनसिस है ना वह है मौहमंद इक्बार तो यह बुरा हुआ बहुत बुरा हुआ को मैं इंडिया और पाकिस्तान का अलग होना ही सबसे बड़ा में बोलता हुआ दुर्भाग्या है इंडिया कि बहुत बुरा हुआ हर तरह से बुरा हुआ उनके लिए भी हमारे लिए इसा नहीं हो जी तो आगे चलते हैं दोस्तों ऐसे मुझे यार आगे तरहाना है मिली इसलिए मुझे बताने का मैं कि आगे तो सोचो दोस्तों कि एक गाने की वज़े से एक नया देश मन जाता है कि इतना बड़ा फर्क पड़ता है क्रथाओं से कविताओं से साहित्य से history and fiction folklore and songs popular prints and symbols all play a part in the making of nationalism the identity of the nation is most often symbolized in a figure or image that is called personification ठीक है याने कि एक इनसान की तरह जों किसी concept को imagine करते हैं तो हम उसको easily clearly देख पाते हैं और उसे easily उसको describe भी कर सकते हैं और उसके प्रती हमारी और क्या सम्वेधना और strong होती जाती है फीलिंग और strong होती जाती है सेंटिमेंट और ज्यादा बढ़ते जाते हैं कि हाई करन है हाई अमिट कि हम तो है कि अधे अधे आधे अधे इंडियन पुलिस ने ट्रेस कर लिया वासे दोसके पाता है पुलिस में वासे उसको हो ने बात नहीं बाद दिखें हिए थे आधे पुराने मंदढ चे आधे दागरिक पुराने बाद लिया से सबींच है बात दिन पर है अच्छा लगा भी कर हाई एवीट कर अधेभीं थे लाइब देखकर मुझे अधिम लगण मैं कि है आख चल को तो हम थे कहांबर कि इंसान की तरह किसी चीज को इमाजन करने से बहुत जाड़ा हम अपने आप से रिलेट कर पाते हैं उसको उसके प्रती अपनी भावना है वहुत ही स्ट्रॉंग बहुत है तो एक फिगर या इमेज की तरह देश को सिंबोलाइज करना चाहिए इस हेल्प् तो हम उसके प्रती जादा डेडिकेटेड हो जाते हैं और इट वांटिएथ सेंचुरी इप ग्रोथ आप नैशनल्थम्ट आप इडेंटिटी आप इंडिया कें तो वी वीजुली असोसिएटेटेड विजुली असोसिएटेट विजुली आप भारत माता ठीक है माता ऐसी चीज है जो तुम कोई भी कास्ट हो तुम्हारी तुम्हारा कोई धर्म हो हमेशा सबसे मों से इस्पेक्टर है इसलिए भारत माता को उसके रूप में एक माता के रूप में इमेजन किया है इसने बनाई इमेज याद रखना दोस्तों ही हुआ है बंकिन चंद्र चतर जी अब तुम लोगे चटर जी एक है चटो पाध्याय है यहां तो अभी शोट हो तो के एंसने बंधो पाध्याय-एब्दर जी हो चुके चटो पाध्याय-चटर जी मुखो पाध्याय-उकर जी और ठीक है वंदे मात्रम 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 वंदे म नोवल आनंदमठ इस नोवल में इंक्लूट किया गया वंदेवात्रम तो इसमें इंक्लूट किया गया पहली बार माता की इमेज है जो प्रतिक्रिती है जो कि इस इस पेंटिंग भारत माता वह पोल्ट्रेड एगर एक बहुत ही ज्यादा दिवाइन पविक्त्र इस टाइप का एक इमेज बनाया गया अध्यात्मिक प्रूप से इसके आने वाले सालों में आगे जो अगले करा करके अपने अपने हिसाब अधिट सर्कुलेटर इंपाइब प्रिंट्स एड वाज पेंटर बाइड डिफरेंट अधिश्य पेंट में जबने लगा वैसे वैसे ही क्या होने लगा पेपर में छपने लगा जैसे जैसे उसी तरव से अलग अलग रूप उसके आपके वह पेंटर दिवोशन तू इस मदर फिगर के प्रती पुरी तरह से डेडिकेट था ना उसको देश भक्त माना जाने लेना इन 19th century इंडिया इन 19th century इंडिया इन 19th century इंडिया नैशनलिस बिगन रिक रिकर्दिंग फोर्टिंग संग बाइब बार्ड्स एंड टूर्ड विलेज तो गैधर फोर्क संग लेजिंग मतलब गाव गाव भूम भूम कर जो लोकल लेवल पे देश के लिए बहुत है अच्छे काम की उनके बारे में गीत बनाना कथाय मनाना संगीत कथाया संगीत नातक बनाकर उसको प्रस्तुत करना जिस्टे की देश भक्ती की भावना जा गया उन सबको करेक्ट करना ये शुगवात की ठीक है इस ते वर ट्रू पिक्चर ऑफ ट्रेशनल कर्चर बाइब गार्ट एंड डैमेज़ बाइज बाइब आउर्साइड पूर्स ती इन्होंने सची सच्चा जो चित्र था जो सचाई थी वह दिखाने की कोशिश की जो बाहर के देशोंने काफी उसे धुमिल करने की कोशिश क तो वो कोशिश नाकाम हुई जब यह कहानिया सुनाई गई तो इस लिए क्यों ऐसा करना दूरी है क्योंकि मैं जो लोग जो अंबर जन्होंने अक्रमन किया अक्रमन काई उन्होंने हमारे हिस्ट्री को भी चेंज करने की कोशिश तो ऐसा नहीं होना चीज लिए लोगों ने वो लोग गीत लोग तखाएं अच्छी तरसे जटन करके रखी जिससे की हमारा देश इन फ्यूचर एकर हमारे देश की हिस कि बैलेट्स ठीक है नर्सरी राइंज और क्या मिट्स एंड लेड मुवमेंट लेड दो मुवमेंट और फोक रिखाएं तो यही कार यह कार दंत अथाओं को लोग तखाओं को अच्छी तरसे रखना यह काम भी रखिनाना तैगोली जी ने शुरू किया इन मदरास नतेश शाद स्थरी पुछिषा शास्तरी नेखिए यही लेड एट सी तर्व बीठिटव मुवमेंट लेड लेज़ को अधिए टो को स्थरूर लेड था मुवमेंट था, तो को लोग ता लोग नहीं थी राश्ट्रिय साहिट्य है नहीं इट वाज दो मोस्ट ट्रस्वर्डी बेनिफेस्टेशन औप पीपल्स रियल थॉट्स और कि लोग अपने आपको किस तरह रेखते हैं उस समय उस जमाने में किस प्रटार के लोग थे जिन्होंने देश के लिए अपनी जान दे दी उसको दर अपने जानकारी खिटकी और सिंबोल से इन इंस्पारिंग देंग और जितना जादा वह ऐसे लोकल लोगों के बारे में पढ़ते के जिन्होंने बली दांग दिये हैं उतनी जादा और में देश बस्ती की भावना प्रडाड होती गई दूरिशी मोमेंट इंगाल ट्राइकलर फ्लैट जो रेड ग्रीन यलो का था इसे डिजाइन किया थी उसके उपर आठ लोटेस थे जो इंडिया के आठ कॉलनी इसको दिखाते दिशाए यह आठ प्रोविंस थे इंडिया प्रोविंस और स्टेट में भरग होता है तो उससम पर रेंड ग्रीन यलो और क्रिसेंट ऑफ मून चांद के एक चांद भी निखाए गया था जो हिंदों मुस्लिम्स को रिप्रेजेंट करता था इन 1921 गांदी जी एड डिजाइन दस्वाराज प्लैंग में गांदी जी ने स्वाराज प्लैंग दिजाइन किया यह ट्राइक इस पिनिंग घील था जांदी जी ने जुनाया है रिप्रेजेंटिंटिंग गांधिया आइडिल ऑफ सेल्फ हेल्प ठीक है कुद की मदद खुद करो जांदी जी ऑल्वेज बिलीव दिन प्रोड़क्शन बाइमास नॉट मास प्रोड़क्शन यह तुम ने जोग्रफी के परस्ट्र में पढ़ा है कि इसी लिए कि सेल्फ हेल्प ओके कैरिंग दा फ्लैड फ्लैड को कैरी करना फोल्डिंग इडालॉट उपर उठाना और मार्च के समय यही अंग्रिजों के खिलाफ आवाद उठाने जैसा माना जाता था ठीक है यह था क्या सिंस आप क्लेक्टिव बिलॉंग में इसमें बहुत सारी चीज़ें दो तो बहुत बड़े रोट से आप क्या कर सकते हैं जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं डाउनलोड अप श्रीचा स्ट यह प्रॉम दफ्ले स्टोर और एक बार जो मेरे सुड़न पुराने सुड़न वह अपने फीडबैक्स लिख सकते हैं मेरे अपर जाकर वहां पर टेस्टीमोनियल दे सकते हैं डाउनलोड करो अंदर जाओ और मेरे बारे में टेस्टीमोनियल जैसा यह आपको लगता है वैस शाथ गटने लगें चैसे सांगें चौदा पेज़स होंगे लास फेला इतना नहीं है पहले चैपेज़स हैं बैक टूबैक शेपेजस ठीक है तो ऐसे वैसे नोट्स नहीं है इसे बनावे नोट्स है आपको बसंती जादा मदल हो गींसे और अगली बार जो चैप्टर अगर मैंस पड़ेंगे तो देखते हैं रहां नहीं पढ़ता है या गूंगल वी पढ़ना है तो फिर से याद करके कि कैसे बढ़ती फैरा बढ़ती एक बहुती दुखन बात बताना चाहूंगा एक बहुती मश्हूर राइटर थे उन्ता नाम है बीएस नाइपॉल उनको उनकी बुक के लिए नोबल प्राइज में चुका है इंडिया नाइटर थे उन्होंने बुक लिकी थी इंडिया से बंदुवा मजदूर जो बेस्ट इंडियर ले जाए जाते और वहां पर भी अपर थी था ही अमेरिका में कि गाले लोगों को गुलाम बनाके रखाए जाता तो गुलामों में इंडियन भी थे और आफ्रिकन दिखने वाले ब्लाक पीपल भी थे तो इंडिया से जो लोग वहां गए उन लोगों कितनी तक्रीज दी जाते थी कितनी पीड़ा दी रहती थी उनके मालिकों दौरत और लास्ट में इंडियन जो यहां से वहां गए थे वहीं के वो के रहे थे ठीके वहां पिस एक मात्र ऐसा दे जहां पर वे इंडियों देने लिखा हुआ है से लोगों ने किसी और देश प्रभाओं हम हमारे देश के बच्चों को पढ़ा रहे हैं यानिकि हम दूसरों द्वारा हमारे देश का लिखा हुए उपर से उनको और पढ़ा दी रहे हैं आने वारी जिन में इतनी महानबात हैं अपने आप पे बहुत ही महानबात है कि इंक्लूजिवनेस के नाम पर भारत को बर्बात किया जा रहा है कि अब बाकी यूरोपियन देख लिए आपने जर्मनी ब्रिटन देखा है कि जर्मनी ब्रिटन इतली और ग्रीश क्रीक वार इंडिपेंड़ने चाहरों देखा है अपने उनके देश में देख लिए जाकर आप वहां पर भी वो जो हिस्ट्री पढ़ाते ना तो अपने देश की लिखी हुए ही सुट्री अपने बारे में बढाते है संदीवात कि इतनी अकल होने चाहिए थी इतनी अकल ली करते हैंडियों कि नहीं हुआ कि ओश्य है कि मैंने जो भी बोला अब ही मेरा कहना नहीं है वह भी अस्मायपलव जी का कहना है जिनों ने जो Nobel laureate Nobel Prize Nobel Nationalism through interpretation of history by the end of the 19th century many Indians began feeling that to instill the sense of pride in the nation Indian history has to be taught about differently the British saw Indians as backwards and primitive पिछड़े होए और प्राचीन माने जाते थे इंडियों तो बिटिश इंडियों से बाक्वर्ड जैंड प्रमिटर इंकेपल ऑफ गवर्णिंग देंसेल्स ओके जो खुद का राज खुद नहीं चला पकते थे ऐसा कुछ कि इन रिस्पॉंस इंडियों बिगें लुकिं इंटो पास्ट इंडिया अचीज में तो हमने वेदिक काल में वेदों में हमने गोर्ण चीज़ें की थी उसकी तरफ देखती से हमें हमारे पास्ट पर गवरों की भावना हुटी है यह दे रोट अबॉर्ण देवलप्पेंट इंशन टाइम प्राचिन काल में आर्ट आर्ट अर्किटेक्ट्चर उसकाल के आप साउट इंडिया में चले जाए आपको ऐसे ऐसे मंदिर देखने को मिलेंगे जहां पर कॉलंज है उल्टे उल्टे उपर से नीचे कॉलम है नीचे गैप है जमीन और कॉलम की नीच में देखने को दोरियोस देवल पंच इन इंशन ताइम बें आर्ट अर्ट एंटेक्ट्चर आंस अन में एंटेमाटिक्स रिलिजिन और कुल्चर लॉड फिलोसोफी च्राफ एंड ट्रेड है थी एट किस अब्से टुरिण काल जो तो ना इंडिया वा सोनी की चिडिया जब क कि तक्षिशिला नालंदा और इंदोर इंदोर इस तरह यह सबसे जारा सब्सक्राइब का सबसे रिचिस्ट एडिया था उस समय इंडिया को सोने की चलिया कहा जाता है उस समय हर चीज लिजन हो लौ फिलोसोफी हो हर चीज में अज़े चानत कि थोड़ा सबसे पहले काल है ठीक है चानत कि थोड़ा सब बाद काल आशो काल है तो सोचो कितना अच्छा रहा हो गाँ तो इस ग्लोरियस टाइम इंडियर व्यू वाच फॉलोड बाइश्ट्री और डिक्लाइन लिए इस लिए दोस्तों अपने नॉर्मल बोलते समय भी कॉलनी मत बोला करो हम इस कॉलनी में ने रहते कॉलनी का मतलब यह कि तुम पर किसी और नहीं आके कब्दा कर दिया तुमारे एरिया बाढ़ दिये टैक्स देने के लिए इस इरिया का टैक्स अलग मतलब को कॉलनी अलग ऐसा ठीक है तो तो इस ग्लोरियस ताइम इन देर विव वस फॉरड़ बाढ़ में जरी हमारा जो अच्छा अच्छी थी थी देश की इसके पर गर वना चीव चीजे कम होती होती जाए क्रोने स्कॉनाइब इस नैशनलिस्ट हिस्टरी इस अर्ज्ट रीडर्स तो टेक प्राइड इंडिया अच्छी थी थी नैशनलिस्ट हिस्टरी थी इससे हमें हमारे देश के इत्यास पर गर्व होता है इन पास च्रेगल तो चेंज दो मिजरेवर केंडिशिंस अप्लाइब बिटिश रूल में इंडिया में इंडिया में इंडिया में इंडिया में इंडिया में इंडिया में सिर्फ क्लर्क बनाने के लिए जारा जारा बहुत कोई हुशार होगा सुबाशन को बहुत कोई एक्स्ट्रोडिनरी टालेंटेड होगा तो उनके लिए इसके लावर कुछ नहीं लोगों को एक करना विटा नहीं था उसमें प्रोडिफाइड वास हिंदू कि बहुत ही कुरान है समय से पुरातन काल से श्चनातन काल लेकिंडिया का में पार्ट रहे हैं वन दिए मेजेश चलिबरेटर वर दौन हिंदू को आइकनोग्राफी देंद पीपल अधर कम्यूनिटी स्पेल्ट लेक्ट आउट जादा तरह हिंदूइजम ही और पढ़ाएंगे तो वही दूसरे जो सब्सक्राइब होगा इसी लिए दोस्तों जब अंग्रेश थे यहां पर और अंग्रेशों से टक्कर लेने के लिए इ तारी कम्यूनिटी के इंदिन लोगों ने क्या क्या पॉजिटिव कदम होता है ना इनको हाइलाइट करने वाली हिस्ट्री चाहिए आदिया उसी से देश दौरानवित होगा